यह मेरे क्यारी में लगा हुआ गुलाव है यह देशी गुलाव है इसकी मैंने अक्टूबर में फ्रूनिंग करी थी अब इसमें फटाव शुरू हो गया है और फ्लॉबरिंग भी शुरू हो गई है आज मैं इसमें डीएपी की खाद दूँगी जिससे और अच्छी फ्लॉबरिंग होगी है इसमें सफेद रंका क्रीपर गुलाव है इसमें मैं डीएपी दे देती हूं सो खूब अच्छे से फूलाएंगी यह मेरे क्यारी में लगे हुए गुलाव है इस वज़े से मैं यह ज पर आजाएं यह कलिया निकलना शुरू हो गई है यह ख्यारी में लगे हुए गुलाव है कुछ देशी है कुछ इंगलेस है मैंने सब पौधों में मैंने डीएपी दे दिया डिएपी लगा के पानी लगा दूँगी इसमें और सब मैंने ताकत फटलाजर का इन पर सब फ्लावरिंग पर आ रहे हैं इसकी अगले में पिछले महीने इसकी प्रोनिंग करी थी सभी पौधों की अब यह अच्छे से फ्लावरिंग पर है मेरा सफेद रंग का क्रीपर गुलाव है बहुत बढ़ गया है उपर तक इन सब में अब कलिया आने लग गई है और इसमें को अच्छे से फूल खिलेंगे बहुत फैल रखाई बहुत बड़ी बेल हो गई है इस पर ढहर सारे सफेद रंगे गुच्छे में फूलाएंगे इस तरह से